नमस्कार मैं हूँ कमल श्रीमाली आपका स्वागत अविनंदन मेरे इस चैनल खिल ग्राओं का में हम बात कर रहे हैं रासी फल अगस्त 2019 की तो 2019 मां में जो आपकी करक रासी है उसमें सूर्य बुद्ध मंगल और शुक्र चारों ही एक साथ विराजमान है मंगल इसमें 24 सितंबर तक करक रासी में रहेंगे अथार नेगेटिव रहेंगे और मंगल आपकी कुंडली के अंदर आपकी रासी कुंडली जब मैं कुंडली की बात कर रहा हूं तो मैं रासी कुंडली की बात कर रहा हूं जो हम ये प्रोग्राम बना रहे हूं मून साइन प प्रेकिटिव मंगल की दस्ती जहां जहां भी पड़ेगी, वहां वहां समस्याएं आएंगी। लेकिन इसके साथ में बहुत अच्छी इस्तिती है कि सनी रासी से सिख्स्त हैं, वो आपको सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन प्लानिंग एक्जिट नहीं हो रही है। तो आपने आपको स्ट्रॉंग और प्रेक्टिकल बनाना है। ज्यादा इल्यूजन में, ज्यादा कन्फुजन में, घुसने की जगे, बहने की जगे, आपने एक डिसजन लेना है। चाहे वो डिसजन अपने घरवालों से एक बार आप अर निर्णे के स्थिति में फस गए तो फिर आप अच्छे समय का फाइदा नहीं उठा पाएंगे क्योंकि अच्छा समय आपके पास में पांच नवंबर तक बहुत जादा है ग्यारा अगस्त दो अजार उननी से जो ही ब्रेस्पती मारगी हो जाएंगे आपको फाइनिशल गेन आपको सपोर्ट मिलना बागय का सपोर्ट मिलना और साथ ही साथ अपना खुद का सपोर्ट कॉन्फिडेंस आपका बिल्ड अप जब जबस हो जाएगा उससे आप बहुत ज़्यादा सक्सेस पास सकते हैं जो भी काम रुके में और जो भी फाइनिशली काम रुके में वो भी आप बहुत ज़्यादा आगे बढ़कर एचीव कर सकते हैं तो सबसे पहले धन की स्थिति के कुनली में धन की स्थिति इस माह में अगस्त माह में बहुत ज़्यादा बैटर है जो इंकम है इंकम भी इंप्रूमेंट पर आएगी और साथ ही साथ जिस हूँ वो चीज़ पे नहीं जाना है क्योंकि सूरी और मंगल दोनों ही कुनली में फर्स्थाऊस में तो सूरी को गराउं का राजा बोला जाता है मंगल को सैनापती बोला जाता है एक प्राहिम मिनिस्टर और साथ-साथ रक्षा मंतरी दोनों ही आप ही बन करके जो निदे लेंगे डिस्जन लेंगे वो साथ आपके खिलाफ हो सकता है या यह बोल सकता हूं वो आप अपने लिए गलत निने ले सकते हैं इसलिए भावनों में बह करके या अपने जिद में आकर के आपने डिस्जन नहीं लेना है तो फाइनिचली सेचुशन आपकी बहुत अच्छी ह साथ साथ में गलल परस्तित्यों की अगर बात करेंगे तो शुक्र आपकी गासी कुलेम 11 ता उसके भी लोड़ है और साथ में 4 ता उसके भी लोड़ है तो लगन में बैठ करके वो आपको सुख सुविधाएं देंगे आपकी लाइफ में एक स्टेटस आपका इंप्रूव होगा, स्टेटस बढ़ेगा या यह बोच सकते घर में रंग रोगन की साथ सज़ा के लिए एक्सपेंसेज की योजनाई बनेगी, प्लानिंग बनेगी और उस और आपका एक्सपेंसेज होगा खर्च होगा एजूकेशन की बात करें, संतान की बात करें ब्रहस्पती फिफ्ट आउसमें बैट करके इंप्रूमेंट आपको दे रहा है तो जो स्टुडेंट्स हैं, जो विद्यारती हैं और इस्पेसली जो इंजिरिंग के सब्जेक्ट के विद्यारती हैं और साथ में कॉमर्स के विद्यारती हैं कॉमर्स के स्टुडेंट हैं, उनको इस टाइम पिरिड में बहुत ज़्यादा फाइदा मिलेगा और यदि आपका एडमेशन बहुत अच्छी कोलेज में नहीं हो पाया है, कोई लिस्ट में आपका नाम नहीं हो पाया है, तो अगस्ट माह में जो भी लिस्ट निगलेगी, वो ग्यारा अगस्ट के बाद में संभावना हैं, बहुत ज़्यादा बलवानें ग्यारा अगस्ट के बाद में आपका admission बहुत अच्छी जगह पे हो सकता है आप अपने आपको निरास नहीं करें अपने आपकी hope नहीं छोड़ें अता जो भी उमीद है उमीद के दामन पकड़े रहें तो ये काम आपका होने वाला है जो competition के exam दे रहे हैं उनके लिए भी मैं advance में बदा ही दे सकता हूं कि जो समय चल रहा है वो आपका काफी बैटर है समय आपका confidence बहुत strong है बहुत build-up है और आपने सरफ वासरफ अपनी overthinking को control करना है तो आपको interview में कोई रोक नहीं पाएगा जो competition के exam में वो आपके बहुत अच्छे ह होता है तो यहां पर शनी 6th house में इस्थित हो करके वहां पर देख रहा है इसते छोटे भाई बैनों के उपर आप हावी होने का प्रियास करेंगे लेकिन फिर भी वो आपको negative answer नहीं देंगे आपका काम आनेंगे आपको support करेंगे इस समय एक बहुत अच्छी सिचूशन है क ब्रेस्पति कुनली में 5 अच्छ जिवन साती उनका है चाहे आपके दामाद हो आपकी पुत्रवद हो आपकी संतान हो सभी आपके कंट्रोल में रहेंगे नियंत्रन में रहेंगे और आपको भर्पू सयोग मिलेगा चाहे बिजनसमेन है तब भी और चाहे कोई बहुत बड़ा निन्ने आपने लेना है घर में तब भी वो आपका 100% सयोग करेंगे आपने अपनी भावनों पर नियंत्रन ठीक जरूर रखना है ताकि कोई भी गुस्से में आकर के जिद में आकर के अपसब्द बोल करके मावल को खराब ना कर दे क्योंकि व्यक्ति गुस्से में आकर के गुस्सा श्रणिक होता है लेकिन उसका परणाम बहुत लंबा होता है अब 10 वर्ड़ की दोस्ती 10 वर्ड़ का रिस्ता सरब 2 सेकेंड में गालिक लोच करके या कोई अपसब्द बोल करके खराब कर सकते हैं जो कुछ भी आपने उस दोस्ती पर इंवेस्मेंट किया है जिंदगी पर इंवेस्मेंट का अर्थ ही है कि हमने उस दोस्ती को रिस्ते को पाला है तो वो दो मीनिट के आपके आवेस्ति खराब न हो जाए क्योंकि संपर्कों से ही लाब उठाया सकता है संपर्कों से ही व्यक्ती की value बढ़ती है व्यक्ती अक्यली की value कभी नहीं होती है आपने जो भी effort किया है जो भी आपने चाहिए आपकी दोस्त यार दोस्त बोल दीजिए लेकिन संपर्क सूत्र तो ही है तो संपर्कों का लाब हमेशा विक्ति को मिलता है और सपोर्टर्स इसी को बोलते है यदि को मंतरी जी है राजने दिक व्यक्ति है उनके सपोर्टर्स से ही उसकी वैल्यू होती ही है अब बात करते हैं हेल्थ की तो हेल्थ हेल्थ का अधिपती ब्रस्पती है ब्रस्पती अपने से ट्वैल्थ स्थान में जरूर है लेकिन कुंडली में त्रिकोंड स्थान में है इसलिए सबसे ज़्यादा negative होकर के सूरी के साथ में बैठ करके आपको कहीं ने कहीं गलत निडने की और आगे कर सकता है आपको उस और धखेल सकता है इसलिए आपने अपने उपर नियंतित करना है क्योंकि sometimes व्यक्तिक क्रोध और आवस में आकर के को इनको अहित अपना ही कर बैठता है और साथ ही साथ एक छोटी सी बात यहां पर और है कि जो भी यह इस्तितियां होती है ग्रहों के इस्तितियां यह temporary होती है पर्मानेट नहीं होती है लेकिन व्यक्ति इन इस्तितियों से गबरा करके बहुत negative सोचने लगता है मैंने ऐसे ऐसे छोड़ चोड़े बच्चे देखें जो अभी पंडी जी मौरत बता देंगे आपको नहीं आप सॉसाइ्ट करो अक्फिय से मौरत में करो ठाकी कोई प्रॉलम आये है नहीं तो यह सोचना अपने मैं मूरक्ता है स्रॉंग बन स्वाइटिंग आप करें समय के साथ मैं संगर से ही वीजय होती है और संगर्स किसके लाइफ म बात करते हैं सबतमस्तान की अता दामपति सुख की तो यहां पर ब्रेश्ट-पति बहुत ऐसी स्धिति में है bereft when our Д's government रेश्ब्ट बहुत अच्छी पॉजिशन में है इसलिए आपको जबचे सकता हूँ गरस सुख आपको मिलेगा यह साथ इस सब्सक्राइब runs चाहे हो सांजेदारी के व्यापर कर रहे हैं, तब भी आपको support मिले के सांजेदारों का, और चाहे आप एक साधन परिवार से हैं, तब भी मैं आपको बोलूँगा, कि घर गस्ती का सुख, support, आत्मियता, अपनत्व, प्यार, सब कुछ आपको हासिल होगा, सरफ आपने अपन environment है आता, carrier की, तो carrier का स्वामी मंगल है, साथ ही साथ, बुद्धी का स्वामी भी मंगल है, जो कि इस समय, 24 सितंबर 2019 तक negative position पे है, और वहाँ से 7th house को भी देखता है, व्यापारिस्तान को भी देखता है, और खुली में 8th house को भी देखता है, 8th house को बोलते हैं, common sense, 8th house को बो जिंदगी में जो भी संगर्स करके सिखा है, जो भी ठोकरे खाकर के सिखा है, वो संगर्से समझदार आदमी बनता है, समझदारी कहीं पर भी ना तो दुकान में मिलती है, ना किसी कॉलेज में मिलती है, ना स्कूल में मिलती है, और ना को टीचर आपको समझदारी दे सकता समझदार विक्ति खुद बनता है और वो जो experience आपने लिया है वो ही आपको pay करता है तो जो इस्तिती है वो इस्तिती आप working environment में इस्तिती आपके लिए अनुकूल है लेकिन आपने उसको और ज्यादा better way में लेना है और ज्यादा improvement की stage पर आपने जाना है तो उसके लिए आपने क्या करना होगा उसके लिए आपने मंगल के उपाय करने पड़ेंगे क्योंकि एक ही इस्तिती है इस अगस्तमा में जो आपके लिए problematic है अधा 24 सितमबर तक आपने मंगल के उपाय करने है मंगल के लिए और सिम मंगल को उपाय करने का मतलब यह नहीं को अनुस्तान करने बैठ जाएंगे या आसपास कि पंडी जी को बोलेंगे मंगल के जाप करा दीजिए आप खुद चो कर सकते हो सबसे ज़्यादा दभी आएगा जब आप अपने लिए कोई उपाय करेंगे हर चीज के लिए आप कोई को ऐसा रास्ता मत डूंड़ेंग मेरे को तो टाइम नहीं है टाइम सब के पास में है सब मैनेज करने का तरीका आना चाहिए और जो भी आप पूजा पार्ट करेंगे उससे आपकी inner strength मजबूत होगी और जो inner strength मजबूत होती है पूजा पार्ट करने से डायेक्टली न तो हनुमान जी आपके सामने आएंगे न आपको लक्समी मिलेगी न विष्णू जी आपके सामने आकर करके चेक फाड़ करके देंगे आप ही अपने आपको strong और practical बना सकते हैं कुछ अनुहनी होने से पहले आपको अबास हो जाएगा six sense intuition power डवलप हो जाती है इसी से पूजा पार्ट किया जाता है यही पूजा पार्ट का फाइदा मिलेगा और कोई डंक से फाइदा नहीं मिलेगा तो आपने मंगल के जो भी जाप और जो उपाय करेंगे उससे आपको राहत मिलेगी six sense intuition power में भी जो आपका गुसा है उसमें भी और साइद आप अनुहनी होने से बच जाएं जो loss होने वाला है उससे भी बच जाएं और हो सकता है गुसा है वगरा यह सब आपका नेंतित हो जाए आप negative चीज़ें सोच करके परशान नहीं हो तो time आपका positive है यह मैं आपको बता सकता हूँ सरफ और सरफ जो शनिक दो तिन दिन की समस्यां आ जाती है क्योंकि चनमा जो ही negative इस्तिति में आएगा जो आपकी रासी है उस रासी से तुला रासी में जब भी चनमा आएगा साथ साथ कुम्ब रासी में जब भी चनमा तो यह परशानी सरफ चौपन गंटे की परशानी होती दिये सरफ सवा दो दिन की डाही दिन की परशान होने को लेकर के आप यही सोचिए कि मैं इस परशानी को कैसे टाल सकता हूँ तो इस परिशानली को टालने के बारे में सोचना है आपको टाइम मेनेज करने के बारे में सोचना है जो नेगेटिव टाइम है उसको कैसे पास किया जा सकता है ये सोच करके आपने अपने आपको धहरे में लाना है रासिफल का फाइदा प्लानिंग के रूप में मिलता है रा आपकी रासी से कौन-कौन सी डेट पर आपके साथ में क्या होगा यह हमने मैनत करके एक टेबल बनाई हुए जो हर मा जो भी मैगजिन आती है उसमें यह जो रासी वल की टेबल है वो आती है आप चाहें तो सरफ एक SMS डाल सकते हैं वाटसब कर सकते हैं इमेल पर आप रिक्व कि मुझा यूज ले सकते हैं और एक बार अगर उसको सीख जाएंगे तब क्या होगा आपके साथ में आप उस टेबल को रूटीन में लेना स्टार्ट करेंगा और समय से पहले आप सावधान हो जाएंगे आपको ध्यान रहेगा हाँ दो तीन दिन तो मेरे खराब हैं तो कुछ होने के बाद में जोटिस का फाइदा नहीं एक्सिडेंट हो गया उसके बाद मा तो होस्पिटल जाना है डॉक्टर को पास जाना है ठीक उस समय जोतिस ही क्या करेगा ठीक मान लीजे गर में लड़की है ठीक है और उसने साधी करने निडने ले लिया अपने अपने कि इच्छा से वो love marriage करना चाती है और उसमें जो तिसी पास जाएंगे नहीं मैं यह रोकना चाता हूं तो कैसे करोगा तो कोई उपाय समय से पहले हो सकता है जानकारी समय से पहले हो सकती है आभास हो सकता है और उस आभास से आप आप उस चीज़ को निंतित कर सकते हैं टेकल चल रहा है और उसमें भी इसपेशली 26 अगस्त तक आपने ट्रेवलिंग को थोड़ा सा केरफुली लेना है हो सकता है ट्रेवलिंग में आपके साथ में कोई लॉस हो जाए लॉस का मतलब एक्सिडेंट से नहीं है कोई लॉस का सुख सुदा में कमी से लिटेड है आपने ब प्लान बी के साथ में आपने ट्रेवलिंग करना है अगर कोई खराब इस्तिती हो जाती तो मेरे पास क्या सादन होंगे तो ये था करक रासी के लिए रासी फल अगस्त मांका दोजार उन्नीस आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा आप क्या चाते हैं इस प्रोग्राम में जो भी आपके सुजारों के अनुसार इस प्रोग्राम में चेंज करेंगे आपको जो कुछ भी चाहिए वो हम देने के लिए भरपूर प्रियास करेंगे मैं और मेरी जो टीम है उसकी तरब से मैं आपको एश्यूर करना चाता हूं वादा करना चाता हूं स्वस्त रहिए प्रसन रहिए अपना और अपने बच्चों का खयाल रखिए और जो मौसम बारिश का है उसमें जितने पेड़ लगा सकते हैं उतने पेड़ लगाईए क्योंकि बिना पेड़ों के यह जो धर्ती है वो सूखी और बंजर हो रही है और हमने यह जिम्मदारी उठानी है क्योंकि oxygen आपको और कहीं नहीं मिलेगी जो container है उसमें oxygen आप खुद देखिए पानी आपने खरीदना स्टाइट कर लिया है तो क्या कुछ वर्सन के बाद में oxygen के container खरीदना चाहते हैं यदि नहीं चाहते हैं तो oxygen आपके आसपास ही आपको पैदा करनी एक माध्यम आपके लिए पेड़ बोदे नमस्कार हो चाहते हैं तो शो जजैकर घसी आपके यदीघ में लिए रहते हैं नमस्कार